दोस्तों, काम नामुमकिन है, मुश्किल है या बहुत ही आसान है, यह आपको तभी पता चलता है जब आप उस रास्ते पर चलना शुरू करते हैं। आप अपने अंदर से काम को ना करने की इच्छा को या नकारात्मक सोच को, जो तरह तरह के सवाल और गलत विचार आते हैं, उनको कैसे हटाना है। आज हम आपसे इसी बात पर बात करते हैं। दोस्तों, किसी के पैरों में गिरकर कामयाबी पाने से बेहतर है कि आप अपने पैरों पर चलकर कुछ बनने की ठान लो कि हमें एक सफल व्यक्ति बनना है या हमें एक बड़ा बिजनेसमैन बनना है। कोई भी रास्ता आप चुन सकते हैं। इसलिए किसी की गुलामी आपको कभी कामयाबी नहीं दिला पाएगी। इसके लिए आपको खुद अपने दम पर ही कुछ न कुछ करना होगा। दोस्तों, लोग कहते हैं कि ज़िंदगी को समझना सबके बस की बात नहीं। अगर आप अपनी ज़िंदगी को बदलना चाहते हैं तो आपको इसके लिए लड़ना होगा, परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। जब तक आप परेशानियों का सामना नहीं कर सकते, जब तक आप आगे नहीं बढ़ सकते। और अगर आप अपनी ज़िंदगी को आसान बनाना चाहते हैं तो आपको समझना पड़ेगा, आपको ये जानना बहुत ज़रूरी होगा आपका जो माइंड है वो किस फील्ड में बेस्ट चलता है। दोस्तों, हर इंसान हर चीज़ पर कुशल नहीं होता और हम सब अपनी अपनी चीज़ों में कुशल होते हैं। आपको जिन जिन चीज़ों को करने में मज़ा आता है, आपको चाहे जो भी काम अच्छा लगता हो, आप जिस काम में भी ज़्यादा इंटरेस्ट लेते हो उस पर फोकस करें। लेकिन आप ये ध्यान ज़रूर रखें कि ये रास्ता बुरा ना हो, जिससे आपकी वजह से किसी को दुख या नुकसान ना पहुँचे। इसलिए आपको अपनी कामयाबी के लिए आपको अच्छा ही रास्ता चुनना होगा। दोस्तों, आप अपने आप को हमेशा सोने के सिक्के की तरह बनाना सीखो। अगर सोने का सिक्का नाली में गिर भी जाए तो भी उसकी कीमत कभी कम नहीं होती। दोस्तों, परेशानी हर किसी की ज़िंदगी में आती है और यदि ये नहीं भी आ रही है तो आप तुरंत समझ जाओ, या तो तुम गलत कर रहे हो या कुछ नया नहीं कर रहे हो। अगर आपकी ज़िंदगी में परेशानी आ रही है तो आपको मुस्कुराकर आगे बढ़ना होगा। दोस्तों, तकलीफ़ें आपको हमेशा आजमाती हैं और बहुत आजमाती हैं, पर आपको कभी टूटना नहीं है। दोस्तों, ये वो इम्तिहान होता है जो सबकी ज़िंदगी में होता है और यदि इसमें पास हो गए तो दोस्तों यकीन मानिए आपको राजा और महाराजाओं की तरह जीने से कोई नहीं रोक पाएगा।
इसलिए दोस्तों, आप अपने लक्ष्य को मजबूती से पकड़ लो और उसको सही दिशा में आगे बढ़ाने की कोशिश करो। आपका लक्ष्य ही आपकी दिशा है। दोस्तों, आपको वीडियो के द्वारा दी गई जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट्स ज़रूर करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। और अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन वाला बटन ज़रूर दबाएँ, जिससे हम आपके लिए समय-समय पर नई-नई जानकारी लेकर आते हैं, जिससे उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, फिर मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। Thank you दोस्तों।